नमस्कार, मेरा टॉपिक है अकेलापन। एक अकेलापन अपने आप में खुशी नहीं देता है, क्योंकि इंसान अकेला है। अकेलापन एक अंधकार व आत्मचिंतन का सफ़र जैसा होता है। अकेलापन एक महसूस करने की एक घटना जैसी चीज़ है। वो कभी भी किसी को किसी भी उम्र में हो सकता है। तो इससे कैसे आप बचेंगे? आप सबसे पहले अपने आप में खुश रहना सीखें। नंबर टू, आप पॉजिटिव रहें। छोटी छोटी बातों पर ध्यान ना दें। अगर ऑफिस में या घर में या कहीं किसी ने भी कुछ कह दिया तो उसको बहुत गहराई से नहीं लें। भावनाओं पर काबू रखें। कहीं घूमने हफ्ते में ज़रूर जाएं। दो बार आप घूमने का प्लान बनाएं और अपने परिवार या अपने दोस्तों के साथ ज़रूर जाएं। सबसे बड़ी और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि खुद से प्यार करना सीखें। अगर आप खुद से प्यार करेंगे तो आपको सब कुछ अच्छा लगेगा। आप खुद से अपन बहुत ज़्यादा प्यार करना सीखें। जो आपको सबसे अच्छा लगता हो उसको दूर नहीं जाने दें। और थोड़ा आप क्रिएटिव भी बनिए। आप क्रिएट क्रिएशंस क्रिएटिव चीज़ें करेंगे तो आपको बहुत अच्छा फील होगा और वो क्रिएटिव चीज़ें आपको लगातार कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। सुबह सैर पर ज़रूर जाएं, जॉगिंग पर जाएं, योगा करें, ऐसी चीज़ें भी आपको करते रहना चाहिए। और खुलकर हंसें। कई बार आपने देखा होगा लोग सोच कर हंसते हैं, फिर लोग सोचते हैं हंसे या नहीं हंसे, तो इस तरह से नहीं करना है। अगर आपको हंसने का मन है और हंसी आ रही तो आप ज़रूर खुलकर हंसें। संगीत को सुने, अपने परिवार व दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आप बिताएं। घर में एक जानवर ज़रूर पालें। अगर आपको बहुत अकेलापन लग रहा है और आपको ऐसा लगता है कि कोई भी आपके आसपास नहीं है, तो आप सोशल साइट्स पर बहुत एक्टिव हो सकते हैं। जो आपके विचार हैं, जो आपने इतने दिनों का एक्सपीरियंस आपके पास है, आप उनको आदान प्रदान विचारों द्वारा कर सकते हैं। इससे भी आपका अकेलापन दूर होगा। जिज्ञासा अपने जीवन में ज़रूर रखें। क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, इस तरह की जब जिज्ञासा होगी किसी भी उम्र में तो आपको जीवन में कभी अकेलापन नहीं लगेगा। अंत में मैं ये कहना चाहती हूँ कि कुछ अच्छे दोस्त बनाएं और अपने परिवार के साथ रहें, दोस्तों के साथ रहें। और अगर आपकी कोई प्रॉब्लम या तकलीफ़ है तो दोस्तों और परिवार से शेयर करें और हमेशा खुश रहें और अकेलेपन से बचें। धन्यवाद।